नमस्कार किसान भाइयों, आज हम हमारे जो चूज़े लाएँगे उनके लिए हम केज यानी कि एक पिंजरा बना रहे हैं। और आपको जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो आप हम आपको दिखाएँगे कि ये कैसा बना है। हम इसको बना रहे हैं छः बाई ढाई का, यानी कि इसकी लंबाई रहेगी छः फीट और ढाई फीट चौड़ाई और तीन फीट के समथिंग इसकी ऊंचाई रहेगी। देखते हैं अभी आप वीडियो में लास्ट तक बने रहना कि कैसे इसका काम होता है। तो ये भी आप देख सकते हैं, बिल्डिंग चालू होने वाली है। तो ये देखिए, तो ये आप देखिए अभी बिल्डिंग चल रही है। इसका नीचे का इसका भी बेस बनाया जा रहा है। तो अभी दो पहियों की जुड़ाई हो चुकी है, अब तीसरे पाया को जोड़ा जा रहा है। तो भाई ये आप देख सकते हैं फाइनली जो खड़े वाले चार तार थे वो खड़े कर दिए हैं और अभी वेल्डिंग चल रही है एक ना, ये आप देख सकते हैं। गाइस ये आप देख सकते हैं अभी ये आधा बन के तैयार हो चुका है, मतलब ढांचा ढांचा बन चुका है। बाद में हम इस पर जाली लगाएँगे। तो ये देखिए अभी वेल्डिंग चल रही है उस पर। फाइनली गाइस हमारा जो पिंजरा है वो बन के तैयार होने वाला है। ये हमने जो ढांचा है वो पूर्ण तरीके से बना लिया है, बस अब इसमें हम जाली लगा रहे हैं। ये आप देख सकते हैं अभी जाली जो घड़ी हुई है उसकी खोल रहे हैं, ये आप देख सकते हैं। तो गाइस ये आप देख सकते हैं अभी जाली की कटाई चल रही है इस पिंजरे में लगाने के लिए। तो गाइस तो ये आप देख सकते हैं फाइनली हमारा जो केज है वो बन के तैयार हो चुका है। ये आप देख सकते हैं, ये हमारे पापा जी ने इस फटके को ये काट दिया है। तो ये आप देखिए। तो गाइस ये आप देख सकते हैं फाइनली हमारा जो केज है वो तैयार हो चुका है, यानी कि जो पिंजरा है वो तैयार हो चुका है। ये देखिए ये फटकी ऐसे हमने बनाया है और फाइनली इधर से भी हमने दो फटकियाँ बनाई है क्योंकि ये छः फीट लंबा केज है। तो मैं अभी आपको निकाल के बताता हूँ। तो ये देखिए एक फटकी ये और ये ऐसा हमारा केज बनाया है हमने। अभी इसमें ऊपर जाली कम छेड़ गई है इसलिए मार्केट से ख़रीद कर इसको हम लगा देंगे। तो ये आप देख सकते हैं। Thank you for watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को और भी मुर्गी पालक भाइयों के पास है शेयर ज़रूर करना, ताकि अपने और किसान भाई भी इस प्रकार का सस्ता केज बनाने के लिए समर्थ हो सकें। ये देख सकते हैं आप।